नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूँ Sharat Pradhan और Lucknow Central में आज हम बात करेंगे किस तरह से Unemployement बढ़ता जा रहा है और सरकार किस तरीके से उसमें नए नए ट्विस्ट दे करके ये बताने का प्रयास कर रही है कि वो वाकई में फिक्रमंद है Unemployement के लिए, लेकिन कर क्या रही है वो आपको वही हम बताना चाहते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि उसमें दिखावा ज़्यादा है, रियल काम नहीं है। अभी देखा आपने कुछ ही दिन पहले, दिवाली से तीन दिन पहले, धनतेरस के दिन पे प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक रोजगार मेले का आयोजन किया। या हर चीज़ की इवेंट होती है तो उसमें उसी इवेंट्स के श्रृंखला में एक ये Rozgar Mela रखा गया दिल्ली में, और प्रधानमंत्री ने स्वयं पचहत्तर हजार अपॉइंटमेंट लेटर्स बांटने का ऐलान किया। अब आप देखिए, कभी इससे पहले आपने सुना है, दुनिया के किसी देश में सुना है, और भारत तो भूल जाइए, मेरा ख्याल कभी किसी ने इस तरीके से employment मेला करके, Rozgar Mela करके किसी प्रधानमंत्री ने स्वयं अपॉइंटमेंट लेटर्स नहीं बांटे होंगे। और अब फिक्र सबको ये हो गई है, खासतौर से जो लोग सत्ता में हैं, कि क्या जवाब देंगे उस यूथ को, इस देश के उस नौजवानों को, उन बेरोजगार नौजवानों को, कि आपने जो शुरू में वादा किया था कि हम हर साल दो करोड़ नौकरियाँ देंगे लोगों को। दो करोड़ का तो वादा तो खैर भूल जाइए, वो तो सुनने में ही लग रहा था कि हवाई हवा हवाई है, लेकिन जो रियल में मैं तो कहता हूँ शायद अगर दो लाख नौकरियाँ भी हर साल बांट दी होती, बांट नहीं दी होती, क्रिएट कर दी होती और लोगों को मिल जाती, तो आज ये नौबत नहीं आती कि Unemployement का लेवल बढ़ता जा रहा है और आसमान को छू रहा है। और ये तब है पचहत्तर हजार एम्प्लॉय अपॉइंटमेंट लेटर्स, जबकि सरकार यानी कि केंद्रीय सरकार के विभिन्न विभागों में सब मिला के लगभग 10 लाख vacancies ऑलरेडी हैं, एग्जिस्ट करती हैं, जिनको नहीं भरा जा रहा है। उसमें आपका यह कहना कि अगले डेढ़ वर्ष में, डेढ़ वर्ष समझ लीजिए, डेढ़ वर्ष का मतलब है चुनाव के पास में जो है दस लाख नौकरियाँ हो जाएँगी पर। अरे जब आपने पिछले 2014 से 2019 के बीच में नहीं दे पाए, 2019 से 2022 में नहीं दे पाए, तो अब डेढ़ साल में कौन सा जादू हो जाएगा? हाँ, ये ज़रूर हो सकता है इसमें कि देखिए जिस तरह ट्विस्ट दिए जाते हैं, जिस तरीके से ए, खेल किया जाता है नौकरी के नाम पे, तो उसमें कुछ भी हो सकता है। आप आउटसोर्सिंग की सारी नौकरियों को जोड़ लीजिए, और अब तो आउटसोर्सिंग फौज में भी होने जा रही है, एक तरीके की आउटसोर्सिंग ही है जो Agniveer, तो उसको भी जोड़ लीजिए, तो कहने को हो जाएगा साहब देखिए हमने तो आपको इतनी सारी नौकरियाँ तो दे दी, अब वो क्या चाहिए, क्यों चिल्ला रहे हैं? लेकिन देखिए चिल्लाने की नहीं है, दर्द है उन नौजवानों का, बेरोजगार नौजवानों का वो दर्द है जो कि गुस्से में निकलता है, और उसको आप ब्लेम नहीं कर सकते। अभी हाल में उत्तर प्रदेश में और भी जगह हुए, ये जो यहाँ पे पीटी का एग्जाम हुआ, प्रिलिमिनरी एंट्रेंस टेस्ट, जो कि ग्रुप सी और डी की नौकरियों के लिए, क्लरिकल या उससे नीचे वाली नौकरियों के लिए इम्तिहान हुआ, एंट्रेंस एग्जाम। और उस इम्तिहान में ये हालत हुई, इतनी भरमार थी क्योंकि बेरोजगारी बहुत है, छः लाख दस हजार लोग तो इम्तिहान में बैठ नहीं पाए क्योंकि अव्यवस्था थी। ना तो ट्रेनों की व्यवस्था, ट्रेनों का बुरा हाल, लोग लटक लटक के गए, बसों का बुरा हाल, स्टेशनों पे कई जगह क्योस हो गया, धक्का धुक्की हुई, बहुत कुछ परेशानियाँ झेलनी पड़ी। नतीजा ये हुआ या तो बहुत से लोग देर से पहुँचे या पहुँच ही नहीं पाए अपने एग्जामिनेशन सेंटर्स पे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जब छः लाख लोग इम्तिहान दे ना पाए हों तो कितने लाख लोग दे सके और क्या हशर होगा उनका। और उसके बाद ये कहा जाता है कि साहब देखिए कितनी फिक्र है सरकार को कि प्रधानमंत्री स्वयं पचहत्तर हजार लोगों को नौकरियाँ दे रहे हैं। ये दर्शाता है कि आपके लिए जो स्थिति है, जो ग्राउंड रियलिटी है, वो बहुत ही बद से बदतर होती जा रही है। अभी हाल में आपने देखा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत कहाँ पहुँच गया, यानी कि गरीबी और भुखमरी भारत में बढ़ती जा रही है। उसके बाद आप कहते हैं बड़ी शान से कि साहब हम तो पूरे विश्व की पांचवी Economy बन रहे हैं। साहब ये मतलब ये आंकड़े और किस तरीके से आंकड़े प्रोजेक्ट किए जाते हैं वो मैटर का आंकड़े हैं, लेकिन उनको जिस तरह से प्रोजेक्ट किया जाता है। अब वैसे हाल में आपने सुना होगा कि देश की जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन, वो विदेश गई तो उनसे किसी ने सवाल किया कि इतना ज़्यादा रुपया गिरता जा रहा है, तो बोली नहीं रुपया नहीं गिर रहा है, डॉलर बढ़ रहा है।
First of all, I would look at it as not rupee sliding, I will look at it as dollar strengthening. Dollar strengthening incessantly. So obviously all other currencies are performing against a strengthening dollar.
देखिए बड़ा बड़ा अच्छा तरीका है बताने का। तो ये जो तौर तरीके हैं समझाने के, बुझाने के, लुभाने के और बहलाने के, वो जो हैं उनसे समस्या नहीं हल होती है। ये दर्शाता है कि आप समस्या को समझना चाहते नहीं हैं या कम से कम ये दिखाना चाहते हैं कि समस्या है नहीं। तो जब आप समझेंगे नहीं, जब आपको एहसास नहीं होगा, जब आपको यकीन नहीं होगा, जब आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि ये समस्या है, तो उसका निराकरण कैसे निकलेगा? नहीं निकल सकता है। और यही वजह है कि आज गरीबी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है और सरकार इवेंट पे इवेंट, इवेंट पे इवेंट करे जाती है और उसके ज़रिए से बताना चाहती है कि देखिए हम बहुत फिक्र है और बस थोड़ा दिन और इंतज़ार करिए, नौकरियां ही नौकरियां बरसेंगी। हर चीज़ में बताया जाता है। और ये जो एक कॉन्सेप्ट बन गया है नया आउटसोर्सिंग का, ये पिछली सरकार ने शुरू किया था, अब बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। पिछली सरकार का मतलब कांग्रेस रजीम में स्टार्ट हुआ था और वो भी यही सोच करके कि किस तरीके से अपने से बला टाले, और आज की डेट में उसका बहुत बड़ा रूप हो गया है। और ये ध्यान रखिए, बेरोजगारों को आउटसोर्सिंग के ज़रिए से जो जॉब्स दिए जाते हैं उससे समस्या हल नहीं होती है। ज़रूरी है गवर्नमेंट में जॉब्स क्रिएट होना। गवर्नमेंट के जॉब्स आप बाईपास करके सरकार अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और को दे दे और उसके ज़रिए से क्यों दे दे, क्योंकि उतना उसके पास पैसा नहीं है। पैसा नहीं है, बड़े लोगों के लिए है, बड़ी नौकरियों के लिए पैसा है, नेताओं के लिए पैसा है, लेकिन जो कटिंग एज है, जहाँ पे लोग काम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं, जो मेहनत करते हैं, उनके लिए आपके पास पैसा नहीं है। तो आप आउटसोर्सिंग कर देते हैं, उसमें एक मिडिल मैन और क्रिएट होता है। आजकल वैसे भी मिडिल मैन का बहुत शौक, हर चीज़ में मिडिल मैन होता है। तो ये वाला मिडिल मैन जो है ये भी एक बनाने का जरिया है, क्योंकि उसके जरिए से एम्प्लॉय किए जाते हैं वो लोग जिनकी रेगुलर ज़रूरत है सरकारी विभागों में। वो समझ में आता है, आप आउटसोर्सिंग में ऐसे काम दे दे जो रेगुलर नेचर के नहीं हैं, सीजनल हैं या फिर टेम्प्ररी हैं थोड़े दिन। जो काम परमानेंट नेचर का है उसको जब आप आउटसोर्सिंग में दे देते हैं और बाहर का एक ठेकेदार आपको प्रोवाइड करता है और आप ये परवाह भी नहीं करते जानने की कि वो उनको कितनी तनख्वाह दे रहा है, क्या वो उनको प्रोविडेंट फंड का बेनिफिट दे रहा है, ईएसआई का बेनिफिट दे रहा है, कुछ नहीं सोचा जाता है। और एक जो बड़ी पुरानी, जो पुराना एक कानून है equal pay for equal work, यानी कि बराबरी के काम के लिए बराबर वेतन, वो तो बिल्कुल ही खुलेआम वायलेट होता है। क्योंकि जिस काम के लिए एक रेगुलर एम्प्लॉय को रेगुलर काम के लिए जो कि मुस्तकिल ज़रूरत है जिसकी सरकारी विभाग में, अगर उसे चालीस हज़ार रुपये मिलते हैं या तीस हज़ार रुपये मिलते हैं तो जो आउटसोर्सिंग पे आता है उसको बारह हज़ार रुपये मिलते हैं। किसी अस्पताल में नर्स, जो रेगुलर नर्स होती हैं, उन्हें पचास हज़ार, साठ हज़ार रुपये मिलते हैं और वही काम करने के लिए आउटसोर्सिंग पे नर्स रखी जाती हैं तो सोलह और सत्रह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? आप ये अब कोई अस्पताल में ये तो है नहीं कि चार रोज़ के लिए नर्स चाहिए फिर नहीं चाहिए, सब सब मरीज चले जाएंगे। मरीज तो रेगुलर बेसिस अस्पताल बनते ही इसलिए हैं और उसमें आप उस रेगुलर नेचर के काम के लिए पूरी ड्यूटी करवाते हैं, लेकिन आप तनख्वाह नहीं देते। ये सरकार को नहीं दिखता है। ये तो अगर एक कोई प्राइवेट बिजनेसमैन इस तरह करता है तो उसे एक्सप्लॉयटेशन कहा जाता है, शोषण, मजदूर का शोषण, और उसके खिलाफ कानून है। लेकिन जब सरकार यही करने लगे तो उसको क्या कहेंगे, ये आप सोच सकते हैं। ये विषय बहुत गंभीर है और न जाने कब सरकार जागेगी और सरकार Elections के, के बियॉन्ड भी सोचेगी कि ये खाली इलेक्शन गिमिक नहीं प्ले करना है कि आज हमने Rozgar Mela करके इतने employment letters, अपॉइंटमेंट लेटर्स बांट दिए, उससे समस्या हल नहीं होगी। इसका तरीका निकालना पड़ेगा, इसके लिए सोचना ज़रूरी है, इसके लिए कंसर्न ज़रूरी है, इसके लिए वाकई में फ़िक्रमंद होना पड़ेगा। फ़िक्रमंद दिखलाने से काम नहीं चलेगा, जिस तरीके की हाल के Rozgar Mela में साफ-साफ दिख रहा है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।